हाँ तो आ गए आप लोग। देवी और सज्जनों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं केतु के करिश्मा के बारे में, मिरेकल ऑफ केतु। केतु का क्या चमत्कार होने जा रहा है, किसके लिए? तो सिंह राशि वालों के लिए। अभी से लेकर के 29 मई 2025 तक केतु सिंह राशि वालों के लिए कुंडली के द्वितीय भाव यानी कि दूसरे घर में रहने वाला है। इसका क्या प्रभाव होगा, क्या चमत्कार होगा, क्या अच्छा अथवा क्या बुरा रिजल्ट होगा, इसी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं। देवी और सज्जनों, एक से बढ़कर के एक बेहतरीन रिजल्ट्स भी मिलेंगे तो कुछ परेशानी का भी सामना सिंह राशि वालों को करना पड़ेगा। कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि जीवन फूल के सेज पे सजा हुआ है और उस पे आप टुकदुम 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 करते हुए आगे बढ़ जाओ, ऐसा नहीं है। जीवन संघर्ष है, कहते हैं कि संघर्ष ही जीवन है। आइए देवी और सज्जनों, चर्चा को आरंभ करें और बताने की कोशिश करूं कि सिंह राशि वालों को केतु का क्या अच्छा या क्या बुरा प्रभाव मिलने वाला है। हेलो, नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल, केम छो, कस्य काय, केरो हाल है, केना छी यहाँ सब, कैसन वानी, how are you, कैसे हैं आप लोग, केमो नाचो, मनक्कम, खम्मागनी हुकुम, केमती अच्छंती की खबर, नमस्तुभ्यं, राधे राधे। सिंह राशि वालों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अगर आपके कुंडली के दूसरे भाव में, दूसरे भाव में बैठा हुआ है केतु, तो सबसे पहले कन्या राशि में है ये, तो धनवान बनाने का प्रयास करेगा। ये जो दूसरा भाव है सो धन धान्य संपत्ति का होता है, पैसों का होता है, आमदनी का होता है, रुपया का होता है। तो दूसरे भाव में बैठा हुआ केतु सबसे पहले उसका ये प्रयास रहेगा कि कन्या राशि वाले, सिंह राशि वाले जातक को, सिंह राशि वाले व्यक्ति को ज्यादा से ज्यादा इस वर्ष पैसा प्राप्त हो जाए, ज्यादा से ज्यादा आपके पास में बैंक बैलेंस हो जाए अभी से लेकर के 29 मई 2025 तक। यानी कि सबसे पहली बात हुई कि धन धान्य संपत्ति बनाने का प्रयास करेगा। दूसरा कि ये जो दूसरा भाव है देवी और सज्जनों, ये होता है आपके कुटुंब का, आपके परिवार का। तो परिवार के लोगों से, कुटुंब से, रिश्तेदारों से भी आपको ये लाभ दिलवाने का प्रयास करेगा। इसकी ये कोशिश रहेगी कि किसी भी प्रकार से आपको वहां से भी कुछ ना कुछ फायदा ये केतु दिलवा दे। परिवार के लोग, जैसे कि मान लो कि आपके चाचा हैं, ताऊ हैं, कोई अड़ोसी पड़ोसी है जिससे लाभ नहीं मिल पा रहा था, बाकी वो आपके परिवार के ही व्यक्ति है, इस समय में केतु की कृपा से आपको लाभ मिलने के योग बनेंगे, आपको फायदा निश्चित तौर पर में होगा। देवी और सज्जनों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये दूसरा भाव स्वर के विचार के लिए किया जाता है। इसमें में आपका स्वर भी काफी अच्छा रहेगा। ये दूसरा भाव आपके गुण को जानने के लिए किया जाता है कि आपके अंदर कितने गुण अथवा कितने अवगुण हैं। इस बात को अगर जानना है तो दूसरे भाव से विचार करना पड़ेगा। इस समय में केतु आपके अंदर सिंह राशि वाले गुणों के खान को जन्म देगा। एक के बाद एक अच्छे से अच्छे गुण आपके अंदर देखने को मिलेंगे। सिंह राशि वाले, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो दूसरा भाव है सो आपके वाणी का होता है, वचन का होता है। आप कैसा बोलेंगे, कितना अच्छा बोलेंगे। इस समय में आपके बातों में गूढ़ता रहेगी, इस समय में आपके बातों में युक्ति दिखाई देगी, इस समय में आपके बातों में एक जाल दिखाई देगा जिसमें लोग ज्यादातर फंस जाएंगे, आकर्षण दिखाई देगा इस केतु के कारण। केतु दूसरे भाव में बैठा हुआ है और दूसरा भाव विद्या का भी होता है, जिसके कारण से केतु कारण इस समय में आपको विद्वान की श्रेणी में भी रखा जाएगा। आप एक विद्वान व्यक्ति के तौर पर में जाने जाएंगे। आप काफी ज्ञान अर्जन करने का भी प्रयास करेंगे। ऐसा नहीं कि जो है उसी में टेढ़ा हूं भाई मैं तो विद्वान हूं, ऐसा नहीं। आप एक के बाद एक ज्ञान को अर्जन करने की कोशिश करेंगे। दूसरा भाव जो है सो आपके भोजन का होता है, जो आप क्या भोजन करेंगे, कैसा भोजन करना पसंद करेंगे। इस समय में केतु के कारण आपको बहुत बेहतरीन भोजन करने का अवसर प्राप्त होगा। इस समय में एक से बढ़कर के एक जो कभी ख्वाहिशें थी, कभी सोची थी कि कभी मौका मिलेगा तो ये खाऊंगा, तो केतु के समय में 29 मई 2025 तक वो सारी ख्वाहिशें लगभग आपकी पूरी हो जाएंगी जो भोजन से संबंधित है। ये दूसरा भाव जो है देवी और सज्जनों सौंदर्य का होता है, चेहरे पे चमक का होता है। आप कितने सुंदर होंगे। केतु आपको बहुत ज्यादा जो है सो आकर्षक बना देगा। चेहरे पर में एक तेज गजब का आकर्षण शक्ति होगा जो खींचता हुआ किसी को अपने तरफ लेकर के आ जाएगा। देवी और सज्जनों, ये दूसरा भाव यात्रा का होता है। यात्रा का क्या अर्थ है? यात्रा का अर्थ है ट्रैवलिंग, छोटी यात्रा या बड़ी यात्रा, छोटी छोटी यात्रा। इस समय में केतु आपको अभी से लेकर के 29 मई 2025 तक बहुत सारी यात्राएं करवाएंगे, बहुत जगह घूमने के लिए ले जाएगा और आप जाएंगे। ये दूसरा भाव जो है तो स्वर्ण रत्नादि कोष का भी होता है। इस वर्ष अभी से लेकर के 29 मई 2025 तक आपको बहुत सारा स्वर्ण सोना खरीदने का अवसर मिलेगा। चाहे आप गहना खरीदो, आभूषण खरीदो, किसी भी प्रकार की चीजें खरीदो, सिक्का खरीदो, सोना किसी भी रूप में, सोना चांदी जो मेटल है, धातु है, जो आभूषण है, वो सब आपको जमा करने का अवसर मिलेगा। चाहे जितना ही आप करो, लेकिन आप करोगे। देवी और सज्जनों, ये दूसरा भाव आपके लक्ष्य का भी होता है, जो आप इस वर्ष में कुछ ऐसा लक्ष्य निर्धारण कर लें और ये केतु आपको उस लक्ष्य तक पहुंचाने में आपकी निश्चित तौर पर में मदद करेगा। तो उस लक्ष्य को पूरा करने का प्रयास करें, पहले लक्ष्य को निर्धारण करें। ये दूसरा भाव विपुल धन संपदा का होता है, अपार संपत्ति का। तो इस केतु के कारण आपको इस समय में अपार संपत्ति, बढ़िया दौलत का योग बन रहा है जो आप जमा कर पाएंगे। देवी और सज्जनों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये दूसरा भाव जो है सो और भी बहुत सारी चीजों का होता है, जैसे कि आपके पड़ोसी का। केतु के कारण जो है आपको पड़ोसी से भी अच्छा खासा लाभ का योग बनेगा। ये दूसरा भाव, आप जो सत्य बोलते हैं, आप जो असत्य बोलते हैं, आप सच बोलते हैं, झूठ बोलते हैं, इन सब का भी होता है। तो केतु समय पर में आपसे सच भी बुलवाएगा, जहां जरूरत नहीं है वहां झूठ भी बोलने पे विवश करेगा। इस समय में केतु के कारण आंख से संबंधित किसी प्रकार की समस्या आपको निश्चित तौर पर में परेशान कर सकती है, तो उस मामले में थोड़ा सा सावधानी बरतने की आपको आवश्यकता है। दूसरे भाव में केतु बैठे हुए हैं। देवी और सज्जनों, दूसरा भाव में बैठा हुआ केतु कहते हैं महर्षि की अपार धन दौलत का योग बनाता है। कहीं ना कहीं से जो है सो बहुत पैसा, विपुल धन संपदा का योग जो है सो बन गया। और दूसरे भाव में बैठा हुआ केतु जो है सो आपके लिए थोड़ा सा नुकसानदेह भी किस मामले में, तो आंख से संबंधित परेशानी आपके सामने में आ सकती है। दूसरे भाव में केतु के बैठने के कारण जो है सो महर्षि कहते हैं कि इस समय में आप सरकार से बहुत ज्यादा भेरने का प्रयास नहीं करेंगे, और प्रयास करें भी ना, सरकार के लोगों से, सरकारी अधिकारियों से अगर आप थोड़ा सा कट करके ही निकलने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए ज्यादा अच्छा होगा। दूसरे भाव में बैठा हुआ केतु ये आपके विरोध में भी लोगों को खड़ा करेगा। बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो आपके विरोध में आने लगेंगे, आपका विरोध करने लगेंगे, जो कि आपके लिए अच्छा नहीं है, जो कि आपके लिए ठीक नहीं है। तो प्रयास ये करें कि विरोधियों को भी अपने तरफ मिला करके रखने का प्रयास करें, चाहे उसके लिए साम दाम दंड भेद, कुछ माल पानी भी खर्च करना पड़े, कुछ खिलाना पिलाना भी पड़े, तो वो सब करें, लेकिन उसको मिला करके अपने पास रखें तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। दूसरे भाव में बैठा हुआ केतु मुख से संबंधित किसी प्रकार का कुछ परेशानी भी जो है सो आपको दे सकता है। केतु कन्या राशि में है, इसीलिए कन्या राशि में जिस व्यक्ति का केतु हो और अभी आपके लिए कन्या राशि में है तो कुछ हेल्थ वाइज इशू हल्का फुल्का देगा।
मैं ये नहीं कह सकता कि बिल्कुल आप निरोग रहोगे अभी से लेकर के उनतीस मई 2025 तक आप बम बम करते रहोगे, नहीं। हेल्थ वाइज कुछ इशू देगा, तबीयत वगैरह खराब करवाएगा, उसके लिए मैं उपाय भी बताऊंगा आपको। ये दूसरे भाव में बैठा हुआ केतु, आप अनुभव करेंगे कि अभी से लेकर के उनतीस मई 2025 तक कुछ ऐसे काम आपसे करवाएगा जो बाद में आपको लगेगा कि ये हमने मूर्खतापूर्ण काम कर लिया, ये तो हमें करना ही नहीं था, ये हमने कर कैसे लिया, ये दिमाग मेरा काम कैसे नहीं। बाद में आप अफसोस करेंगे क्योंकि वो काम करके आपको अपने आप में गलानी होगी कि ये काम मूर्खतापूर्ण था। कन्या राशि में दूसरे भाव में बैठा हुआ केतु ये भी दर्शाता है कि इस समय में बिना मतलब का भी आप बहुत ज्यादा बोल सकते हैं। बिना मतलब के ज्यादा से ज्यादा बातों को विवाद करने का, बातों को मतलब क्या कहते हैं उसको खींचने का प्रयास कर सकते हैं। और पेट से संबंधित भी कुछ परेशानी जो है सो आपको इस समय में परेशान करने का प्रयास कर सकती है। तो थोड़ा सा जो है सो सावधानी बरतेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। तो देवी और सज्जनों, सिंह राशि वालों के लिए यही था हमारा वीडियो, जिसमें केतु के दूसरे भाव में बैठने के कारण आपको क्या अच्छा या क्या बुरा रिजल्ट मिलने वाला है, ये हमने बहुत संक्षिप्त में बताया। केतु की दृष्टि का फल अभी हमने नहीं बताया है, केतु की दृष्टि का फल किसी और वीडियो में बताऊंगा, उसकी पंचम, सप्तम और नवम दृष्टि का क्या प्रभाव आपके ऊपर में रहने वाला है। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। बहुत सारे लोग कहते हैं कि गुरुदेव बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें बताई जाती हैं, लेकिन पता नहीं मेरा क्या भाग्य है कि हमें तो अच्छी बातें मिलती ही नहीं है, जो बुरी बातें बता दो वही सिर्फ हमारे भाग्य में, वही सिर्फ हमारी झोली में आती है। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? अगर होता है तो आप निश्चित तौर पर अपने जन्म कुंडली और हस्तरेखा की जांच करवाएं, दुनिया किसी भी योग्य ज्योतिष से करवाएं। मुझसे अगर करवाना चाहते हो तो मेरा व्हाट्सएप नंबर आपके सामने में है, seven zero six two seven five seven double nine six. उस नंबर पर मैं अपनी जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान और दोनों हाथ की हथेली का फोटो अवश्य भेजें। जो उचित शुल्क होगा आपको जमा करना होगा, क्योंकि ये सर्विस फ्री नहीं है। अगर आपने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको मुफ्त में बहुत सारी वीडियोज अपनी राशि के बारे में देखने को मिलती है। आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। बोलिए राधे राधे।